वहीं केरल में भी रविवार को ही कोरोना वायरस संक्रमण के इक्यावन हजार पाँच सौ सत्तर नए मामले सामने आए हैं, जबकि कर्नाटक में कोविड नाइन्टीन के ही अट्ठाईस हजार दो सौ चौसठ मामले की पुष्टि हुई और अड़सठ मामलों की जो थे उसमें मौत भी हो गई है। वहीं तेलंगाना में संक्रमण के दो हजार चार सौ चौरासी नए मामले सामने आए हैं और एक और मरीज की मौत हो गई है। आपको बता दें, इसको लेकर भी स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि केरल में ही नए मामले सामने आने के बाद कुल मामले उनचास लाख तिरासी हजार पाँच सौ पंद्रह हो गए हैं। विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटे में ही महामारी से राज्य में 14 लोगों की मौत भी हो गई है, जिसके बाद कुल मृतक संख्या तिरपन हजार छह सौ छियासठ हो गई है। और उसने ये भी बताया है कि केरल में ही कोविड के उपचाराधीन मरीजों की संख्या तीन लाख चौवन हजार पाँच सौ पचानवे हैं और जबकि पचपन लाख चौहत्तर हजार पाँच सौ पैंतीस मरीज संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं। राज्य में बीते कुछ दिनों में ही संक्रमण के मामले पचास हजार से ज्यादा आ रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश में रविवार को कोरोना वायरस संक्रमण के 9,305 नए मरीजों की पुष्टि होने के बाद कुल मामले बढ़कर नौ लाख उनचास हजार चार सौ उनतीस हो गए। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि पिछले 24 घंटों में प्रदेश में महामारी की वजह से 9 लोगों की मौत हुई है और इसे मिलाकर राज्य में अब तक कुल दस हजार छह सौ सोलह लोग संक्रमण के कारण जान गंवा चुके हैं। उन्होंने कहा कि रविवार को ही कोरोना वायरस संक्रमण के इंदौर में ही एक हजार नौ सौ छत्तीस और भोपाल में एक हजार सात सौ चौरासी नए मामले दर्ज किए गए और ये दोनों जिलों इस संक्रमण रोग से ही प्रदेश में सबसे अधिक प्रभावित हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में ही वर्तमान में तिरसठ हजार और दो सौ सत्तानवे मरीज उपचाराधीन हैं और पिछले 24 घंटों में ही बारह हजार इकतालीस लोग संक्रमण से उबरे हैं और अब तक आठ लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ छब्बीस लोग संक्रमण को मात दे चुके हैं। अधिकारी ने यह भी बताया कि राज्य में रविवार को ही अठतीस हजार तिरासी लोगों की कोविड नाइन्टीन रोधी टीके की खुराक दी गई है और टीके की अब तक कुल दस करोड़ तिरानवे लाख तेरह हजार तीन सौ आठ खुराकें दी जा चुकी हैं। वहीं राजस्थान में रविवार को कोरोना संक्रमण के दस हजार इकसठ नए मामले सामने आए, जबकि संक्रमण से 21 मरीजों की मौत हो गई। चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रविवार शाम तक ही राज्य में कोरोना वायरस के दस हजार इकसठ नए मामले सामने आए। आंकड़ों के अनुसार रविवार को राज्य में ही बारह हजार छह सौ लोग संक्रमण से मुक्त हो गए और इस समय ही राज्य में बहत्तर हजार दो सौ उनासी मामले उपचाराधीन हैं। विभाग के अनुसार इस संक्रमण से 21 मौतें हुई हैं और इसके बाद राज्य में इस घातक संक्रमण में अब तक कुल मिलाकर नौ हजार दो सौ पैंतालीस लोगों की मौत हो चुकी है।
वहीं मौसम विभाग के अनुसार कहा जा रहा है कि दिल्ली में ही तीन फरवरी को हल्की बारिश होने की संभावना है और फरवरी की शुरुआत में ही अधिकतम और न्यूनतम तापमान 20 और 10 डिग्री सेल्सियस रहने की भी संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार रविवार को ही दिल्ली में धूप के कारण ठंड से थोड़ी राहत मिली थी। रविवार को अधिकतम तापमान सामान्य के बराबर 22.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं हवा में भी नमी का स्तर बयालीस से चौरानवे फीसदी तक रिकॉर्ड हुआ। मौसम विभाग के अनुसार आज यानी सोमवार को शहर में आसपास ही रहेगा और आसमान में भी हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। हालाँकि हवाएँ और तेज गति से चल सकती हैं और इस दौरान ही युवाओं की गति, माफ कीजिए, हवाओं की गति 22 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रह सकती है। वहीं अधिकतम तापमान 23 और न्यूनतम तापमान 8 डिग्री तक सिमट सकता है। और मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले दो से तीन दिनों के बीच ही शहर में एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के आने की भी संभावना है और पश्चिमी विक्षोभ की वजह से ही बुधवार से बादल छाए रह सकते हैं और गुरुवार को हल्की बारिश की संभावना है। वहीं मध्य प्रदेश में भी मौसम का मिजाज बदल सकता है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण ही अधिकतर जिलों में तापमान बढ़ने लगा है और मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में दो फरवरी को ही मौसम करवट ले सकता है और तेज बारिश के साथ ठंड एक बार फिर से लौट सकती है।